Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको IGNOU के course BANS-184 public health and epidemiology करवाऊंगी। देखिए, ये इस बुक का कवर पेज है। अगर आप इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, तो बच्चा मैं आपको बता दूं कि मैंने IGNOU के जो बीए वाले कोर्सेज़ हैं आपके, उसके लिए एक अलग चैनल क्रिएट किया गया है IGNOU एग्ज़ाम्स के नाम से। और अगर आप बीएससी कर रहे हैं या साइंस रिलेटेड आपका कोई कोर्स है तो उसके लिए आप PHYSICS PHANTOM पे देख सकते हैं, जहाँ पे आपको ये सारी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। सो, आज हम public health वाली बुक करेंगे, तो बट इसमें देखिए मैंने इसकी फ़र्स्ट यूनिट कंप्लीट करवा दी है और अभी हम इसकी सेकेंड यूनिट स्टार्ट करेंगे, public health आज हम स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट वीडियो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, इसी जो आपका सब्जेक्ट कोड है, ये जो BANS-184 है, इसी के नाम से मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट करी हुई है। वहाँ पे आपको इससे रिलेटेड जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करूँगी वो सब मिल जाएंगी। तो आज हम इसकी सेकंड यूनिट करेंगे, that is public health. यहाँ पे देख सकते हैं ये आपको चेक your progress given है। तो पहला क्वेश्चन इसमें यही है कि what is public health. जो आपकी बुक का जो भी सब्जेक्ट हो, आपका जो भी सब्जेक्ट कोड हो, उसमें जो आपकी बुक का नाम होता है उसके साथ साथ में आपको जो बुक के दो नाम हो, तीन नाम हो, जो भी मेन हेडिंग होती है उसके बारे में आपको अपने क्वेश्चंस प्रिपेयर करने हैं, क्योंकि ये डेफिनेटली आपके IGNOU के एग्ज़ाम में आता ही आता है। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है what is public health. Public health क्या होता है। इसके आंसर के लिए आपको तीन पेज विजिट करने हैं, पेज नंबर 25, 26 एंड 27। तो स्टार्ट करते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा यूनिट जो है unit-2 की स्टार्टिंग है एकदम। और यहाँ पे ये आपको इंट्रोडक्शन दे रखा है कि what is public health, public health क्या होता है। सो public health टर्म के अंदर दो टर्म्स आती हैं, इस पूरे वर्ड के अंदर दो टर्म्स हैं। First one is public and second one is health. Public के बहुत सारे मीनिंग्स हो सकते हैं, लेकिन मेन मीनिंग आपको कम्युनिटी ध्यान रखना है यहाँ पे। और जो पब्लिक है ना वो आ, ऐसी चीज़ हो गई जो कि प्राइवेट नहीं है। प्राइवेट का मतलब क्या होता है, आप एक या दो तक लिमिटेड रख सकते हैं, लेकिन पब्लिक की बात करेंगे तो वहाँ पे नंबर ऑफ पर्सन जो है वो बढ़ जाते हैं, इसलिए पब्लिक वर्ड को कम्युनिटी से आप रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट टर्म की बात करें हेल्थ, और ये जो टर्म है ना ये थोड़ी डिफ़िकल्ट है क्योंकि इसके मल्टी डायमेंशनल कंसेप्ट्स हैं। और बट अगर आपको हेल्थ को डिफाइन करना है तो क्या होगा, फ्रीडम फ्रॉम एनी सिकनेस और डिजीज़, मतलब कि कोई भी बीमारी या जो वीकनेस है उससे दूर अगर कोई इंसान है तो it means कि उसकी हेल्थ अच्छी है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और जो हेल्थ है ना, feeling of wholeness and a happy frame of mind. आपको पता है कि अगर आपकी हेल्थ ठीक रहेगी, आप फिज़िकली और मेंटली फिट रहेंगे तो ऑब्वियसली आपका काम करने में मन लगेगा, आपकी जो एफिशिएंसी है वो उसमें भी किसी तरीके की कोई कमी नहीं आएगी। तो आपको ध्यान में रखना है कि public health में दो टर्म्स रिलेट करते हैं, एक public and second one is health. दोनों के मीनिंग को के लिए आप कुछ कुछ स्टेटमेंट वर्ड्स का यूज़ करके इनको डिफाइन कर सकते हैं।
नेक्स्ट टर्म आती है हमारे पास में, यहाँ पे देखिए हेल्थ के लिए ना बहुत सारे की फैक्टर्स आपको दे रखे हैं। जैसे हेल्थ अगर हम फिजिकल फिटनेस में देखें तो वो स्टेमिना हो गया। हेल्थ अगर लीडिंग हेल्दी लाइफस्टाइल है, जैसे आप बहुत ही परफेक्टली जी रहे हैं, ना आपको कोई बीमारी है, ना कोई आप मेडिसिन वगैरह आज के टाइम में ले रहे हैं, क्योंकि पॉल्यूशन और पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा बढ़ रही है, ग्लोबल वार्मिंग के इशू है, अलग अलग बीमारियाँ बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो रही हैं, जैसे कोविड था, कैंसर है, ये बहुत कॉमन डिजीज़ है। लेकिन अगर आपकी बॉडी इन सबसे फ्री है और आप किसी तरीके की कोई मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, इवन एसिडिटी वगैरह की भी कोई मेडिसिन नहीं ले रहे हैं, तो इट मीन्स कि आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल को लीड कर रहे हैं या एक हेल्दी लाइफस्टाइल आप जी रहे हैं, तो इट मीन्स कि आप एक हेल्दी पर्सन हैं। इसके अलावा health as a psychological concept एक साइकोलॉजिकल कंसेप्ट भी है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपकी मेंटल एंड फिजिकल दोनों चीज़ों से रिलेट करती है। मेंटली आप फिट हैं, फिजिकली आप जितने मर्जी फिट हो, लेकिन आपका मेंटल लेवल साथ नहीं दे रहा है आपके, या मेंटल लेवल इतना परफेक्ट नहीं है, तो ऑब्वियसली आपको जो एफिशिएंसी है वो उसमें कमी देखने को मिलेगी और ज़्यादा अच्छे से आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। अगर नॉर्मल लाइफ की बात करें तो हमारे पास कुछ कंसेप्ट्स होते हैं, जैसे इलनेस, कोई बीमारी है, डिजीज़ हो गई है, या फिर सिकनेस है, किसी चीज़ को लेके आप थोड़ा बीमार हैं। और एक होता है कि नॉर्मल बीमारी, जैसे अभी मौसम चेंज हो रहा है तो कोल्ड फीवर हो गया, ये एक नॉर्मल बीमारी है। इसके अलावा कुछ जैसे आपको और बीमारियां हो जाएं जिनका डिजीज़ में क्या हो गया कि आप ना कुछ जो जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनको आप वो चीज़ को एक्सप्लेन कर पा रहे हैं, वो आपकी सिम्टम्स और बायोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन से समझ पा रहे हैं। इलनेस का मतलब हो गया कुछ आपको सिम्टम्स हैं, सफरिंग है, तो आप एज अ पेशेंट वहाँ पे वर्क कर रहे हैं। इसके लिए ना बहुत बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा ये डायग्राम आपको गिवन है, इसमें इसको ज़रूर बना लीजिएगा। अगर ये क्वेश्चन आया आपको व्हाट इज़ public health, तो उसको डिफाइन करने के लिए आप इस प्यारे से फ्लो चार्ट का यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे तीनों टर्म्स आपको अलग अलग दे रखी हैं। जैसे यहाँ पे देखिए इलनेस दे रखा है आपको, जहाँ पे आप सिम्टम्स को, सफरिंग्स को आप एक्सपीरियंस करते हैं कि आपको एग्जैक्टली क्या दिक्कत हो रही है, तो ये पेशेंट वाली स्टेज हो गई है। डिजीज़ एक बायोमेडिकल रिप्रेजेंटेशन होती है किसी भी कंडीशन की in terms of biology symptoms हो सकते हैं, जहाँ पे आप हेल्थ प्रोफेशनल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे डॉक्टर्स के पास आपको जाना होता है। कई बार आपको नहीं समझ में आता कि आपकी हेल्थ के साथ क्या हो रहा है, क्या किस चीज़ की मेनली आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो वहाँ पे आपको एक बार डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट आता है सिकनेस, तो ये सोशल और कल्चर कल्चरल कंसेप्शन हो सकता है किसी भी कंडीशन का सोसाइटल बेसिस पे, तो ये पॉइंट्स आपको यहाँ पे ध्यान रखने हैं। इसके बाद में देखिए नेक्स्ट पेज पे आप आएंगे तो वहाँ पे आपको कुछ टर्म्स दे रखे हैं जो कि public health एक्टिविटीज़ पे जिन टर्म्स को ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, जैसे सोशल मेडिसिन है, कम्युनिटी मेडिसिन है, प्रिवेंटिव मेडिसिन है, कम्युनिटी हेल्थ है, स्टेट मेडिसिन है, हाइजीन है, पब्लिक मेडिसिन है। तो कई बार क्या होता है बच्चा कि जैसे आपको कोई बीमारी हो रही है ना, तो वो मेंटली फिज़िकली अलग अलग हो जाती है। जैसे आप कुछ चीज़ों को बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, किसी चीज़ को स्ट्रेस में लेके बैठ गए हैं कि सोसाइटी क्या सोचेगी और लोग क्या सोचेंगे, तो वो मेंटल स्ट्रेस आपको बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो धीरे धीरे वो मेंटल स्ट्रेस स्ट्रेस जो है वो आपकी फ़िज़िकल परफॉर्मेंस पे भी नेगेटिव इफेक्ट डालेगा। और इस तरीके के पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। और आप जब मेंटली ठीक नहीं रहेंगे, तो ऑब्वियसली आपकी जो फिज़िकल हेल्थ है उस पर कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। आप अच्छे तरीके से डाइट नहीं लेंगे तो आपकी बॉडी में वीकनेस आएगी जो एक टाइम में बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। जैसे आपको कोई छोटी मोटी चोट लग जाए या कोई स्क्रैच लग जाए, कई बार हम उसको बहुत ही लाइटली ले लेते हैं तो एक टाइम के बाद में वो बीमारी बहुत ज़्यादा दिक्कत हमें कर देती है। तो ये सब चीज़ें आप हेल्थ से रिलेटेड पॉइंट्स यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कंसेप्ट ऑफ public health में आप कुछ ये जो फ्लो चार्ट है इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे पहला हो गया प्रोफेशन हो गया, ये भी एक मेन वजह होती है public health की। फिर हेल्थ ऑफ पॉपुलेशन हो गया, अकेडमिक डिसिप्लिन हो गया या फिर गवर्नमेंटल एक्टिविटीज़ हो गई। तो public health से ये वाली टर्म्स जो हैं ये कैसे पॉजिटिव और नेगेटिव साइड में रिलेट करती हैं, तो ये पॉइंट्स आपको यहाँ पे लिखने हैं। अब जैसे ना जब भी आप सोशोलॉजी या बीए के कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, केमिस्ट्री, कुछ भी कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ते हैं ना, तो उसमें क्या होता है कुछ साइंटिस्ट कुछ थिंकर्स होते हैं जो अपनी अलग अलग डेफिनेशंस को देते हैं कि उस पर्टिकुलर पॉइंट से रिलेटेड वो क्या सोचते हैं, उनका उससे रिलेटेड क्या मीनिंग है। तो अब ऐसे ही ना जो public health है इसकी भी हमें डब्ल्यू एच ओ जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसके अकॉर्डिंग अलग अलग यहाँ पे हमें डेफिनेशंस दे रखी है और उनकी अलग अलग साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग। जैसे public health का एक डिफाइन किया गया है कि science and art of promoting and protecting health and wellbeing, preventive ill health and prolonging life through the organised efforts of society. तो ये यूके की जो फैकल्टी है public health की, उन्होंने इसको डिफाइन किया है। इसके अलावा और भी यहाँ पे दे रखे है कि public health क्या है, एक science of protecting and improving the health of people and their community. जो पीपल हैं, लोग हैं और जो उनकी कम्युनिटीज़ हैं उनकी हेल्थ को प्रोटेक्ट करना, इम्प्रूव करना, ये एक ऐसी साइंस है। तो public health एक साइंस ऑफ प्रोटेक्टिंग हो गया, तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके अलावा फ्यूचर ऑफ public health आपको अलग अलग तरीके से बताना है। जैसे आप ना यहाँ पे पॉइंट्स वो भी ऐड कर सकते हैं कि लाइक ग्लोबल वार्मिंग बहुत बढ़ रही है, पोल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो वो पॉइंट्स भी आप अपने आंसर में इंक्लूड कर सकते हैं। तो इसके साथ में देखिए ये आपका चेक योर प्रोग्रेस वन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट आपका चेक योर प्रोग्रेस है। नेक्स्ट हमारे पास में आता है, वेट अ मिनट, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट चेक योर प्रोग्रेस में क्या है, what are the various core disciplines of public health. तो यहाँ पे आपको जो public health है इसके बताने हैं पॉइंट्स। तो इसमें देखिए पेज नंबर थर्टी सेवन और थर्टी एट पे है और आप इसका कंबाइन आंसर, जैसे मैंने आपको फर्स्ट यूनिट में भी बताया था कि यूनिट के लास्ट में आपका हिंट सॉल्यूशंस आपको गिवन होते हैं। जैसे ही आपकी यूनिट लास्ट होती है मैं वो भी आपको दिखाऊंगी, बट अभी पहले ये देखते हैं कि थर्टी सेवन और थर्टी एट पे क्या क्या आंसर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये यहाँ पे हम थर्टी सेवन पे हैं, ये हेडिंग है हमारे पास में कि core disciplines of within public health. तो जो गोल है public health का वो क्या हो सकता है, बायोलॉजिकल हो सकता है, फिजिकल हो सकता है, मेंटल वेलबींग हो सकती है, all the members of society. एक पर्टिकुलर ग्रुप है, ग्रुप है या फिर सोसाइटी है, तो वहाँ के सब लोग फिज़िकली मेंटली उनका ठीक होना इस is a goal of public health, ये आपको ध्यान रखना है। इस ब्रॉड चैलेंजिंग जो इसके अचीव्स हैं वो गोल हो सकते हैं, public health हो सकते हैं, प्रोफेशनल नीड्स हो सकती हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स हम यहाँ पे उसके ऊपर वर्क करते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में ही आपको मैंने पॉइंट बताया कि जो हेल्थ है ना वो एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच है, उसको आप अलग-अलग तरीके से डिफ़ाइन कर सकते हैं, अलग-अलग उसकी डेफिनेशंस हो सकती हैं कि आपका पर्सपेक्टिव क्या है हेल्थ से रिलेटेड। तो यहाँ पे देखिए कुछ आपको कोर डिसिप्लिन दे रखे हैं, जैसे कि फर्स्ट आता है हमारे पास में EPIDEMIOLOGY. ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बुक का नाम है, इसका मीनिंग आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होता है, study of frequency, distribution and determinants of health related states और इवेंट्स इन स्पेसिफाइड पॉपुलेशन। यहाँ पे क्या है, जैसे एक ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन है, लाइक फिफ्टी सिक्सटी लोग एक जगह पे हैं, तो आप उनको रेगुलर बेसिस पे ऑब्जर्व कर रहे हैं। अगर कोई एक प्रॉब्लम आई है तो क्या सबको वो कॉमन आई है, क्या लैकनेस है, किस चीज़ की एफिशिएंसी थी, किस चीज़ की डेफिशिएंसी से वो प्रॉब्लम स्प्रेड हो रही है। तो डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, डिटरमिनेंट्स हो गए, ऑब्जर्वेशन हो गई, तो ये चीज़ें हमारी EPIDEMIOLOGY के अंदर आती है। तो इसके अंदर बच्चा फाइव डब्ल्यूज़ हैं जिनको डायग्नोस्ट किया जाता है हेल्थ इवेंट के बेसिस पे। जैसे पहला आता है इवेंट की व्हाट, क्या चीज़ है, दूसरा किसको है, पर्सन हु कौन, प्लेस कहाँ पे है, टाइम क्या था, कॉज, रिस्क फैक्टर्स और मोड ऑफ ट्रांसमिशन इसका क्या है कि कोई जो बीमारी है, कोई डिजीज़ है वो कैसे और किनको हो रही है, कैसे वो स्प्रेड हो रही है। तो ये पॉइंट्स आपको यहाँ पे लिखने हैं। और इनके लिए ना आप ये कोविड का टाइम भी ध्यान में रख सकते हैं। जैसे कोविड के टाइम पे बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स थी, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ थे, तो वो लोग क्या कर रहे थे, ऑब्जर्व कर रहे थे कि ये कहाँ पे पर्टिकुलरली फैल रहा है, लोगों में क्या सिम्टम्स है, क्योंकि जब ऐसे कोई नई बीमारी आती है तो हमें उसका यूजुअली आइडिया नहीं होता। नेक्स्ट पॉइंट आता है न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन जैसे जो हमारे पोषक तत्व होते हैं, जो हमारी बैलेंस डाइट है, हेल्दी फूड है, वो भी बहुत इस चीज़ में रोल प्ले करता है। तो it is the science of food, nutrition and other substances, their, their actions, interaction and balance in relation to health and disease. तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। इन्वायरमेंटल हेल्थ का मतलब क्या हो गया, public health draws strongly on the natural sciences. Environmental health जैसे आपको पता है अगर आपके आसपास का जो इन्वायरमेंट है, नेचर है, वो साफ़ सुथरा रहेगा तो हेल्दी एयर में आप ब्रीथ करें तो ऑब्वियसली आपको प्रॉब्लम्स कम होंगी। लेकिन आप पॉल्यूटेड इन्वायरमेंट में रह रहे हैं जहाँ पे बहुत पॉल्यूशन है, बहुत ज़्यादा दिक्कतें आपको फेस करनी पड़ रही हैं, तो उससे जो आपकी हेल्थ है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट, हमें हेल्थ एजुकेशन को बहुत ज़्यादा प्रमोट करने की ज़रूरत है स्कूल एरियाज़ में, अकेडमिक्स में, क्योंकि हम हेल्थ एजुकेशन को प्रमोट नहीं करते। जैसे आज की डेट में ये बहुत चीज़ों में इम्प्रूव हुआ है, बट पहले आप देखेंगे कि बहुत जो लेडीज़ थी वो बहुत ज़्यादा बच्चे करते थे, और इसके अलावा जो, जो फीमेल्स हैं उनमें पीरियड्स के इशू को डिस्कस ही नहीं किया जाता था, उसको बहुत ही इम्प्योर तरीके से और अनहाइजीनिक वे में देखा जाता था। तो ये चीज़ें जो है ना, ये हेल्थ एजुकेशन से रिलेटेड है कि आप कैसे इनको प्रमोट कर सकते हैं, कैसे इससे रिलेटेड जो अवेयरनेस है उसको स्प्रेड किया जा सकता है।
नेक्स्ट आता है बिहेवियरल साइंस, जैसे इसमें साइकोलॉजी है, सोशोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी है, तो ये सब जो है ना प्राइमरी ह्यूमन एक्शंस को डील करती हैं, तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा हेल्थ सर्विस एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट। अब जैसे डब्ल्यू एच ओ है, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जहाँ पे लोग एक साथ वर्क करते हैं, हारमोनियसली वर्क करते हैं, एफिशिएंट यूज़ ऑफ रिसोर्सेज बनाते हैं कि जितने रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उनको एफिशिएंटली एफिशिएंटली कैसे यूज़ किया जा सकता है, मैक्स टू मैक्स लोगों तक कैसे वो जो हेल्थ सर्विसेज हैं उनको ट्रांसमिट किया जा सकता है। अब अच्छा नेक्स्ट जो पॉइंट आपको लिखना है, एडमिनिस्ट्रेशन में इन्वॉल्व होता है, जैसे प्लानिंग हो गया, डायरेक्टिंग हो गया, कोऑर्डिनेटिंग हो गया मेडिकल एंड हेल्थ सर्विसेज से, तो ये सब पॉइंट्स आपके इसमें आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा बायोस्टैटिक्स। बायोस्टैटिक्स में क्या चीज़ आती है, जैसे बायो बायो बायोलॉजिकल और मेडिकल प्रॉब्लम्स हैं, ये हमारी जो बायोस्टैटिक्स है इससे रिलेटेड पॉइंट्स हैं। फिर नेक्स्ट आता है हेल्थ इकोनॉमिक्स। हेल्थ इकोनॉमिक्स में जैसे आपने बजट के टाइम पे पढ़ा होगा कि जो हमारी गवर्नमेंट है वो हेल्थ सेक्टर के लिए एक बजट अलॉट करती है, तो यहाँ पे जो है ना अल्टरनेटिव यूजेस ऑफ रिसोर्सेज हैं वो चीज़ें आती हैं। जैसे आपके पास रिसोर्सेज कम है तो उसको कैसे अल्टरनेटिव वे में यूज़ किया जा सकता है। कोविड के टाइम पे चीज़ आपने बहुत अच्छे से देखी होंगी कि जिसको ज़्यादा ज़रूरत है उसको वो जो हेल्थ सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करवा दी जाएँ, तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है लास्ट पॉइंट इस वीडियो का, डेमोग्राफी में, जिसमें पॉपुलेशन की स्टडी हो गई, स्पेशली विद रेफरेंस टू कि साइज़, डेंसिटी, फर्टिलिटी रेट क्या है, मॉर्टेलिटी रेट क्या है, ग्रोथ क्या है, एज डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से है, माइग्रेशन स्टेटस क्या है, तो इन बेसिस पे हम इसको डिवाइड करते हैं। तो एक बार ओवरऑल इनको आप पॉइंट्स को देख सकते हैं। जैसे फर्स्ट पॉइंट आता है आपका EPIDEMIOLOGY, नेक्स्ट आता है nutrition, third one is environmental health, fourth one is health education, next behavioural science, फिर health service services administration management हो गया, फिर नेक्स्ट है बायोस्टैटिस्टिक्स, फिर उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारे पास हेल्थ इकोनॉमिक्स और फिर डेमोग्राफी। तो यहाँ पे ये आपका ये कंप्लीट हो गया। अभी देखिए इस क्वेश्चन के लिए मैंने आपको ये भी बोला है कि आप इस क्वेश्चन के लिए यूनिट के लास्ट में देख सकते हैं, तो वो भी पॉइंट्स मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पे देखिए ये यूनिट का लास्ट है जहाँ पे आपको समरी गिवन है, समरी के जस्ट नीचे आपको रेफरेंसेस गिवन है और रेफरेंसेस से नेक्स्ट पेज पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपको कुछ चेक योर प्रोग्रेस के सोल्यूशंस दे रखे हैं, answer to check your progresses. तो आपको यहाँ पे चेक योर प्रोग्रेसेस देखने को मिलेंगी, जिसमें वन टू थ्री तीन ही हर एक चेक योर प्रोग्रेस से एक क्वेश्चन आपको गिवन है, तो ये तीनों क्वेश्चंस के आंसर आपको यहाँ पे दे रखे हैं। ये जो आंसर्स हैं ये एक हिंट सोल्यूशन की तरह आप ले सकते हैं। बिल्कुल ये आइडिया मत लगा लीजिएगा कि सिर्फ इतने पॉइंट्स लिख के आपको IGNOU में मार्क्स मिल जाएंगे। तो ये कि आपका हिंट सोल्यूशन हो गया, आप इससे पॉइंट्स को अपना कनेक्ट करके लिख सकते हैं। तो इसके साथ में हमारी UNit-1 कंप्लीट हो गई है, UNit-2 कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट वीडियो में हम यूनिट 3 करेंगे, एनवायरमेंटल हेल्थ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को लाइक करिएगा, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जितना मैक्स टू मैक्स आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं उतना करिएगा। और अपार्ट फ्रॉम दिस आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.